फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel knitting course. Friends, इस चैनल पर ये जो फैंसी Half jacket मैंने सिखाना शुरू किया हुआ है, आज इसका ये पार्ट नंबर नौ है। आज के इस वीडियो में मैं आपको फ्रंट के Left Partमें Armhole और Neck की Cutting करना बताऊंगी कि इसकी Cutting कैसे करनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका ये जो राइट पार्ट है ये कंप्लीट हो चुका है और ये इसका Left Part है। Left Partमें अब हमें ठीक राइट पार्ट की तरह इस डिज़ाइन के साथ जैसे यहाँ से इस डिज़ाइन को एडजस्ट किया था, ऐसे ही अब हमें इस पार्ट में करना है। तो ये देखिए, यहाँ पर जो हमने 16 फंदे की कटाई की हुई है वो 16 फंदे छोड़कर जैसे ये डिज़ाइन हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट बार की इसकी स्टार्टिंग होनी है तो यहाँ से अब हम इस डिज़ाइन को शुरू करेंगे। तो मैं यहाँ पर ये स्टार्टिंग के 16 फंदे बना लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ये 16 फंदे जो कि मैंने Armhole की Cutting के लिए हैं वो बना लिए हैं। अब धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, धागा अपनी तरफ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। अब हम सात फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब देखिएगा, अब हम ये वाला और ये वाला आगे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ पर दो फंदे का एक कर देंगे। तो ये हमारा ग्यारह फंदे पर डिजाइन बनता है। दो का हमने यहाँ एक किया है, दो का एक यहाँ किया है, सात फंदे बीच में सीधे बनाए हैं। तो जो दो का एक किया वो जाली से यहाँ बढ़ा दिया। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और ये देखिएगा इस डिजाइन के यहाँ तक ये जो बीच में फंदे हैं इनको हम डिजाइन के अनुसार बनाएंगे। तो धागे को अपनी तरफ किया है, इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे तो यहाँ पर जाली से फंदा बढ़ गया है जो हमने इस डिजाइन के लिए यहाँ घटाया है। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और एक फंदा उल्टा। और यहाँ पर हमने अब ये जो डिजाइन बनाया हुआ है इसको हम एडजस्ट करेंगे। तो धागे को पीछे करेंगे, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, इसे पलट के हम सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। अब देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात फंदे बीच में सीधे बनाने के बाद आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ और ये एक फंदा सीधा, तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। धागा अपनी तरफ, अब जो पट्टी के फंदे हैं इन्हें पट्टी के अनुसार बना लूँगी। यहाँ पर अब मेरा ये दोनों साइड पर डिजाइन एडजस्ट हो गया है। अब मैं इसकी जो यहाँ तक की ये लेंथ है इसे कंप्लीट कर लेती हूँ और फिर इसकी Armhole की कटिंग बताती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारी लेंथ है अब यहाँ तक ये कंप्लीट हो चुकी है। इस डिज़ाइन के लिए आपको फिर से बता रही हूँ, ये ज़रूरी नहीं है कि आधा ही इंच आपका कम हो तभी आपने इसको एडजस्ट करना है। अगर आपका एक इंच पहले भी अगर ये वाला डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है और नेक्स्ट डिज़ाइन आप जब पूरा करती हैं तो वो इसके ऊपर चला जाता है या इसके लेवल में पहुंच जाता है। तो आपने क्या करना है, इस नीचे वाले डिज़ाइन के साथ ही इस डिज़ाइन को एडजस्ट कर लेना है। अब इसकी हमने Armhole की कटिंग के लिए पहले बारह फंदे बना लेने हैं। ये देखिए, इस फंदे को हम ऐसे लेंगे, इसमें से एक फंदा ऐसे बनाया और इसको यहाँ डाल देंगे। अब इसी फंदे में से एक फंदा और बनाएंगे और यहाँ पर डाल देंगे। फिर से इसमें से एक फंदा ऐसे बनाएंगे और यहाँ पर डाल देंगे। ऐसे करते हुए इसमें मैं बारह फंदे बना लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने बारह फंदे बना लिए हैं। बारह में से अब मैं ग्यारह फंदे उल्टे उल्टे बुन लेती हूँ। तो देखिए इस तरह से इनको ध्यान से बुनना है। धागा अपनी तरफ कीजिए और बारह में से ग्यारह फंदे को बुन लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने ग्यारह फंदे बना लिए हैं। दो, चार, छः, आठ, दस, एक, ग्यारह और ये बारहवां फंदा है और ये वाला फंदा इस पार्ट का है। तो धागे को पीछे करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ देखिए दो फंदे हैं, इन दो का पहले एक करेंगे। आप यहाँ पर एक ये वाला और एक ये वाला, इन तीन फंदे का भी एक कर सकती हैं और इस तरीके से भी कर सकती हैं। पहले दो का एक कीजिए, फिर इस फंदे को वापस पलट के यहीं पर डाल दीजिए और फिर से नेक्स्ट फंदे को इसके साथ लेकर दो का एक कर दिए। दोनों तरीके में से जो आपको ज़्यादा आसान लगे वही आप कर सकती हैं। धागे से हम पलट जाएंगे और ये जो हमने फंदा लिया है बारहवां, इसको हम स्लिप कर देंगे। एक बार में तीन का एक कीजिए या अलग-अलग कीजिए, यहाँ पर आपकी अपनी चॉइस है। धागा पीछे करेंगे, अब यहाँ से हम इस बॉर्डर की बुनाई करेंगे। ये फंदा यहाँ पर हमारा उल्टा है क्योंकि इधर से ये सीधा है, तो धागे को पीछे करेंगे। ये अब एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, इस तरह से करते हुए इसको मैं बना लेती हूँ। अब आ जाइए इसकी सीधी साइड पर। सीधी साइड पर फिर वही करेंगे, ये एक फंदा उल्टा, धागा पीछे और एक सीधा, इस तरह से करते हुए बारह फंदे में से मैं ग्यारह फंदे बना लेती हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, ग्यारह फंदे मैंने बना लिए हैं। अब ये वाला जो फंदा है, इसको आपने, अगर ये टेढ़ा हो तो ये ऐसे हो जाता है, इसको आपने पलट के और सीधा करके डाल देना है। और पीछे की साइड से आप चाहो तो इन तीन फंदे का यहाँ पर इस तरह से एक कर सकती हैं, और अगर आप चाहो तो यहाँ दो का एक कीजिए, इस फंदे को इस तरह से लीजिए और फिर से नेक्स्ट फंदे को इसके साथ लेकर दो का एक कर दीजिए। ये दोनों ही तरीके से इसकी कटिंग हो जाती है। अब यहीं से टर्न करेंगे, इस फंदे को स्लिप करेंगे और आगे के ग्यारह फंदे हम बुन लेंगे, फिर सीधी साइड पर ग्यारह फंदे बना लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ग्यारह फंदे मैंने बना लिए हैं। अब ये वाला जो फंदा है इसको और इसका जो ये नेक्स्ट है, बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक किया, इसको हमने वापस सिलाई पर डाल दिया और एक फंदा और इसके साथ लेकर हमने दो का एक कर दिया है। अब यहीं से टर्न कर जाएंगे और फिर ये इस फंदे को स्लिप करेंगे और आगे के सारे फंदे हम बॉर्डर के हिसाब से बुनकर सिलाई को कंप्लीट करेंगे। सीधी साइड पर फिर से हमने इसी तरह से घटाई करनी है। ये देखिएगा, सीधी साइड पर एक बार फिर से दिखा देती हूँ। ये ग्यारह फंदे बुनने के बाद ये जो बारहवां फंदा है और ये हमारे इधर के पार्ट का फंदा है। चाहो तो दोनों फंदे इसके साथ ले लेना और तीन का एक कर देना, और अगर आप चाहो तो ये दो का एक कर देना, इस फंदे को इस सिलाई पर वापस डाल देना और फिर से दो का एक कर देना। जैसे आपको ज़्यादा आसान लगे उसी तरीके से आप इसकी घटाई कर सकती हैं। अब ठीक ऐसे ही करते हुए चार बार ये दो दो की घटाई हो चुकी है, दो बार फिर से दो दो की होगी, चार फंदे बचेंगे, उनकी एक एक की घटाई कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ की जो घटाई है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ से लेकर यहाँ के ये वाले दो फंदे रहने तक इस सिलाई को मैं बुन लेती हूँ, क्योंकि ये पट्टी के फंदे हैं और ये फंदा हमने यहाँ पर कम करना है, तो यहाँ तक का मैं इसे बुन लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ की घटाई कंप्लीट होने के बाद इस पार्ट में हमारी यहाँ से अब नेक की घटाई होगी। जैसे हमने इस पार्ट में यहाँ पर ये जो एक फंदा एक्स्ट्रा चल रहा था उसको कम किया था, तो ये वाला फंदा हमारा एक्स्ट्रा है, इसे हम यहाँ पर घटा देंगे। आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो का एक कर देंगे, तो ये फंदा यहाँ से अब कम हो चुका है। धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये जो हमारे पट्टी के ग्यारह फंदे हैं इनको एक उल्टा और एक सीधा करते हुए मैं बुन लेती हूँ। उल्टी सिलाई इसकी पूरी उल्टी जाएगी, दोनों साइड पट्टी है तो वो पट्टी के हिसाब से बुन लीजिए। सीधी साइड पर देखिए फ्रेंड्स, ये पट्टी के जो फंदे हैं Armhole के बारह, वो मैंने बुन लिए हैं और यहाँ से अब ये डिजाइन के फंदे हैं। तो देखिए एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ है और दो का एक कर देंगे। इस बीच वाले फंदे पर बबल्स बनाना है। देखिए एक फंदा बनाया, धागा अपनी तरफ, दो धागा पीछे, तीन धागा अपनी तरफ, चार धागा पीछे और ये पाँच, और यहीं से टर्न कर लेंगे और ये पांच फंदे अब उल्टे बनाएंगे। ये देखिएगा, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, और यहीं से टर्न करेंगे। पाँच में से पहला फंदा इस तरह से सीधा बुनेंगे, इसको सिलाई पर लेंगे और ये बाकी के चार फंदे इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो यहाँ पर इसका ये बबल्स तैयार हो गया है। इसे अब हम यहाँ पर ले लेंगे। अब ये वाले जो दो फंदे हैं आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ, ये देखिए एक, दो और ये तीन। और अब ये वाला जो सीधा फंदा है इसको नीचे वाले होल में सिलाई डालकर सीधा बुनेंगे, एक उल्टा, एक ये सीधा, धागा अपनी तरफ एक उल्टा। बस इस डिजाइन को हमने इसी तरह से कंप्लीट करना है जैसे हम नीचे से बनाकर लाए थे। यहाँ पर अब हम फंदा घटाएंगे। इस पार्ट में देखिए डिजाइन इधर से स्टार्ट होता था तो यहाँ से हमने फंदा पलट के फिर दो का एक किया था, लेकिन ये डिजाइन हमारा इधर से शुरू होता है तो घटाई हमने इधर से इधर ही लेकर जानी है। तो ये जो हमने देखी ग्यारह फंदे का तो ये डिजाइन है, एक इधर एक्स्ट्रा रखा था तो पहली बार में हमने वो घटा दिया है, एक ये वाला इधर एक्स्ट्रा है। तो धागे को पीछे रखेंगे, आगे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ इन दो का एक कर देंगे। तो सबसे पहले हम इन्हें इस जो तेरहवां फंदा था यानी ग्यारह फंदे का डिजाइन एक इधर था एक इधर था, तो इसको हमने कम कर लिया है। अब आगे देखिए एक, दो और ये तीन, तीन फंदे बुनने के बाद धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ दो का एक करेंगे। अब ये जो बीच वाला है इस पर बबल्स बना देंगे, फिर ये दो का एक करके ये आगे की सिलाई कंप्लीट कर देंगे। उल्टी सिलाई फिर बीच के फंदे उल्टे और दोनों साइड पट्टी के बुन लेना। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा डिज़ाइन यहाँ पर कंप्लीट हो गया है और एक फंदे की कटिंग हमारी यहाँ से हुई है और एक की यहाँ से हुई है, क्योंकि अब हमारी यहाँ से तो होनी नहीं है, इधर से इधर जाएगी। और ये डिज़ाइन अब इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग होगी, तो आपको मैं ये इसे शुरू करके बता देती हूँ। तो ये जो पट्टी के हमारे बारह फंदे हैं, पहले मैं इनको बना लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बारह फंदे Armhole की पट्टी के हैं, ये मैंने बना लिए हैं। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, धागा अपनी तरफ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब सात फंदे सीधे, देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। अब यहाँ से हमने इस घटाई को नहीं करना है, घटाई हमने यहाँ से करनी है, ये आपने ध्यान रखना है, क्योंकि इस पार्ट में तो ये डिज़ाइन हमारा इधर से जाता था, इसलिए हमने इस साइड इसको किया था। और इस पार्ट में देखिए डिज़ाइन यहाँ से स्टार्ट होता है, लेकिन घटाई ऐसे ही जाएगी। तो अब हम इस डिज़ाइन के अनुसार इसके फंदे बनाएंगे। धागे को अपनी तरफ कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो दो का एक किया है यहाँ पर जाली डालनी है। तो इस फंदे को हम नीचे के होल में सिलाई डालकर सीधा बुनेंगे। धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा। और ये देखिएगा यहाँ पर ये वाला जो फंदा है इधर वाले डिजाइन का ये है, तो एक फंदा हमने पहले घटाया था। अब इसको और इसको आगे की साइड से सिलाई डालेंगे और यहाँ दो का एक कर देंगे। अब धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। ये देखिएगा ये हमारे यहाँ ग्यारह फंदे हैं जिन पर ये डिजाइन बनेगा। तो धागा अपनी तरफ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो यहाँ पर जाली आ गई, यहाँ फंदा कम हो गया। अब सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब देखिए एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ दो का एक कर देंगे। अब देखिए यहाँ से ये बटन पट्टी के फंदे शुरू होते हैं, तो हम धागे को अपनी तरफ करेंगे क्योंकि ये बटन पट्टी का पहला फंदा उल्टा है। तो इस तरह से लपेट कर एक जाली डाल देंगे, क्योंकि हमने जो यहाँ फंदा घटाया है वो बढ़ाना भी है। तो लपेट कर जाली डालने के बाद अब हम बटन पट्टी के फंदे बुन लेंगे। पहला उल्टा है तो उल्टा बनाया, फिर धागा पीछे करके इस तरह से सीधा बुना। तो ये मैं बना लेती हूँ। उल्टी साइड पर फिर हमें वही करना है, ये पट्टी के फंदे बुनने हैं, बीच के उल्टे बनाने, फिर ये पट्टी के बनाने हैं। सीधी साइड पर देखिए फ्रेंड्स, ये जो Armhole की पट्टी के बारह फंदे हैं ये मैंने बना लिए हैं। अब ये जो जाली से बनाया हुआ फंदा है इसको सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, इसको पलट के सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ है, धागा अपनी तरफ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच फंदे बनाने के बाद एक और ये दो। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ ले आएँगे और ये जो जाली से बनाया हुआ फंदा है इसको हम सीधा बुन देंगे। अब देखिए इस फंदे को हम पलट के इसके साथ लेकर ये जो हम नेक की कटिंग कर रहे हैं उसके लिए हमने नहीं घटाना है, क्योंकि इसमें हमें गलती लग सकती है, क्योंकि ये वाला जो फंदा है ये हमारा ठीक ऐसे बनेगा इस फंदे में लेकर के। ये कि हमें हर बार ध्यान रखना होगा क्योंकि घटाई हमारी इधर से इधर जाएगी। अगर हमने इधर से इधर कर दी तो हमारी Armhole की तरफ की झुकाव उधर हो जाएगा। जब हम इधर से इधर की तरफ घटाई करेंगे तभी हमारा ये इधर की तरफ नेक का झुकाव होगा। तो इस फंदे में मैंने नीचे वाले होल में सिलाई डालकर इसको सीधा बुन दिया है। धागा अपनी तरफ करेंगे, इसको पल हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे और इस फंदे को हम फिर से इस होल में सिलाई डालकर सीधा बुन देंगे। अब यहाँ पर देखिए ये और ये, इनमें आगे से सिलाई डालकर नेक की कटिंग के लिए हम दो का एक कर देंगे। ये हमने हर बार ध्यान रखना है क्योंकि इस पार्ट में हमारी यहाँ से डिजाइन शुरू हुआ था तो ये ऑटोमेटिक इधर जा रहा था, लेकिन इधर में हमारा डिजाइन यहाँ से स्टार्ट होता है तो ये गलती नहीं लगनी चाहिए कि हम यहाँ से इधर झुकाव करें, नहीं, इधर से हमने Armhole की तरफ ऐसे कटिंग करनी है। तो यहाँ से ये फंदा कम हो गया है। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये देखिए धागा अपनी तरफ नहीं करेंगे, सॉरी, क्योंकि हमने जाली यहाँ पर डालनी है। ये जाली वाला फंदा हम पहले सीधा बुनेंगे, फिर धागे को अपनी तरफ ले आएँगे और इसको पलट के हम सीधा कर देंगे। अब पीछे से सिलाई डाल के यहाँ दो का एक करेंगे तो यहाँ जो दो का एक हुआ तो वो जाली से फंदा बढ़ गया है। अब पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब आगे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ दो का एक करेंगे, जो यहाँ पर कम हुआ धागा अपनी तरफ ले आएंगे और फिर इस फंदे को हम सीधा बना देंगे तो यहाँ पर फंदा बढ़ गया है। अब आगे हमारे ग्यारह फंदे पट्टी के हैं, उन्हें हम पट्टी के हिसाब से बना लेंगे। जो आपने बटन होल छोड़ने फ्रेंड्स वो आप अपने हिसाब से छोड़ दीजिएगा। सबसे अच्छा ये रहेगा पहले जिस पर आपने बटन लगाने हैं उस पार्ट को आप कंप्लीट कर लीजिए, फिर आप जो है कोई भी निशान लगाकर वहाँ पर अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितने कितने गैप पर और कहाँ तक आपने बटन लगाने हैं, तो आपके जो बटन होल बनेंगे वो ऊपर नीचे नहीं बनेंगे, तो ये आप ध्यान रखिएगा। अब ये पट्टी के फंदे बनाने के बाद उल्टी साइड से पट्टी वाले फंदे पट्टी के हिसाब से बनेंगे, बाकी के बीच के फंदे उल्टे बनेंगे। हर सीधी साइड पर हमने यही ध्यान रखना है, यहाँ की बजाय हमें देखिएगा इस वाले फंदे को इधर की तरफ लेकर आना है और नेक की कटिंग करनी है। ये जो लास्ट का फंदा है यहाँ तक इसकी कटिंग कर देनी है।
उसके बाद देखिए जैसे कि हमने ये बनाया है, बीच में एक फंदा बचेगा जो हमारा ये वाला आएगा, फिर हमारा ये और ये डिज़ाइन साथ साथ चलेगा। तो मैं ये कटिंग यहाँ तक करके फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये दोनों डिज़ाइन कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन यहाँ से हम जो फंदे की घटाई कर रहे हैं ये सिर्फ लास्ट फंदे की घटाई बची है। तो अब हम कैसे करेंगे, पहले मैं ये पट्टी के फंदे बना लेती हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, मैं इसे बता देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, Armhole के जो हमने बारह फंदे रखे हैं पट्टी के, वो मैंने बना लिए हैं। धागे को अपनी तरफ कर लिया है, इसे पलट के हम सीधा कर देंगे क्योंकि नेक्स्ट डिजाइन हमारा शुरू हो रहा है। पीछे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ दो का एक कर देंगे। तो देखिए यहाँ से जो दो का एक किया वो जाली से बढ़ गया। सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब देखिए एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे। देखिए ये लास्ट फंदा हमने घटाना है, तो आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो का हम एक कर देंगे। तो यहाँ हमारी ये घटाई कंप्लीट हो जाती है। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो ये देखिए हमारे डिजाइन भी एडजस्ट हो गए हैं, घटाई भी कंप्लीट हो चुकी है। अब सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे और लपेट कर एक जाली डाल देंगे, आगे पट्टी के फंदे बना लेंगे। अब ये डिजाइन हमारा एडजस्ट हो गया है। ठीक इन्हीं सिलाइयों को ऐसे ही जैसे हमने इनको बनाया है रिपीट करते हुए डिजाइन को कंप्लीट कर लेंगे। एक बार फिर से मैं इस डिजाइन को एडजस्ट करके दिखाऊंगी, क्योंकि अब नेक्स्ट हमारा ये डिजाइन जैसे हमने यहाँ से बनाया था वैसे ही बनना शुरू हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा डिज़ाइन है अब ठीक ऐसे ही चलना शुरू हो गया है जैसे हमारा ऐसे जा रहा है। इसकी नेक्स्ट बार की एक स्टार्टिंग आपको फिर से बता देती हूँ। ये पट्टी के जो हमारे बारह फंदे Armhole के हैं वो मैंने बना लिए हैं। तो बारह फंदे हमारे इधर हैं, ग्यारह बटन पट्टी के हैं और तेईस फंदे हमारे बीच में हैं। तो अब देखिए धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, चार और ये देखिए पाँच, छः, सात और ये आठ। धागा अपनी तरफ करके दो का एक किया और उसके आगे देखिए दो, चार, छः और ये आठ। अब ये देखिएगा ये वाला जो बीच वाला फंदा जा रहा है, इसको छोड़ के इस बीच वाले को हम ऐसे लेंगे, इसको पीछे की साइड से यहाँ ले आएंगे और बीच वाले को पलट के आगे डाल देंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ तीन फंदे का अब एक फंदा कर देंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ फंदे सीधे बुनने के बाद ये वाले जो दो फंदे हैं आगे की साइड से इनको लूज भी कर सकती हैं अगर टाइट लगे तो, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर दीजिए। अब यहाँ पर जो फंदा घटाया, धागा अपनी तरफ करेंगे, लपेट कर जाली बनाएंगे और ग्यारह फंदे जो बटन पट्टी के हैं उनको हम बुन लेंगे। तो अब आप देख सकती हैं यहाँ से हमारा ये नेक्स्ट बार का दोनों साइड का डिज़ाइन एडजस्ट हो गया है। अब ये डिज़ाइन हमारा जो आठ सिलाइयों में रिपीट होता है इसी को हम आगे आगे रिपीट करते जाएंगे। और इसकी जो लेंथ है वो देखिएगा यहाँ तक जितनी इसकी है उतनी ही हम इसको बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अब इसे सिर्फ आगे आगे रिपीट करना है, बाकी इसमें कुछ नहीं करना है। इसके नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको इसके सुई से कंधे जोड़ने हैं और ये जो पट्टी है इसको राउंड नेक में हमने किस तरह से बनाकर जोड़ना है ये बताऊंगी। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक कर दीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल की वीडियो सबसे पहले देख सकें। इस जैकेट के आज ये नौ पार्ट कंप्लीट हो जाते हैं। दसवां पार्ट में मैं आपको इसको पूरा कंप्लीट करना बता दूंगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ फिर से बोल रही हूँ, लाइक कर दीजिए। Thank you.